जो रंगाली भी हूँ आप मनाते हो जब आप रंगाली भी हूँ मनाते हो तो हम उसी समय बिलकुल उसी समय बैसाखी मनाते हैं कल ईद थी सभी मुसलिम भेन भाईयों को ईद मुवारिक खैर मुवारिक और जब असम में आप बहागी भी हूँ मनाते हो तब हम लोड़ी मनाते हैं 13 जनवरी को 13 जद 14 जनवरी को होती है लोड़ी तो जब असम में आप लोग भोगाली भी हूँ मनाते हो तब हम लोड़ी मनाते हैं जब आप बहागी भी हूँ मनाते हों हम बैसाखी मनाते हैं जैसे आप लोग पूरे माने हुए हो अपने कल्चर में नाचने गाने के लिए ऐसी हम भी माने हुए हैं पंजाव वाले नाचने गाने के लिए अपने कल्चर को अपने विर्से को आगे बढ़ाने के लिए महापुर्ष शिरीमंद शंकरदेव और महादवधेव ने सभी जाती धरम को एक कैके एक असमिया समाज का जो नारा दिया था आप उस पे काइम हो यही चीज हमारे भी यहां काइम है गुरु नानक देव जी और गुरु तेग बहादर जी असम में आये हुए हैं असम में गुर्दवारा सहाब हैं उनके वो भी यही मानवता का संदेश देने आये थे महावीर लाचित बर्फुकन जी ने देश से बड़ा मामा नहीं हो सकता यह बोल कर घर्दन कार दी थी मामा की देश से बड़ा कोई नहीं हो सकता रिष्टेदारी यह वो यही कल्चर हमारा है देश से बड़ा कुछ नहीं है हमारे भी भगत सिंग राजगुरू सुखदेव हमारे लाला लाजपत्रा है हमारे पंजाब से भी आजादी के लिए 80% कुर्बानियां दी गई तो हमारा असम के साथ कल्चर मिलता है हमारा विर्सा मिलता है हमारा एक दूसरे की सांज है मैं आते हुए देख रहा था कि आप लोग चाय के बागान में च leashट्री लगाके पीछे बैग लगाके चाय तोड़ते हो। चाय की पतीय तोड़ते हम लोग बिल्गूर वैसे ही कॉटन में करते हैं नरमा कपास हैसी जाते हैं हम भी लोग खेतों में हम खेतों के बच्चे हैं मैं भी खेतों का बच्चा हूँ आप भी खेतों की बच्चे है तो खेतों के बच्चे भूखे क्यों मर रहे हैं सवाल ये है मेरा आज खेतों के मालिक भूखे क्यों मर रहे हैं सवाल मेरा यह है क्यों मर रहे हैं क्योंकि हें मंत कमार वस्बा जैसे लोग आ गए हैं भाई सब क्या करें उनका जो आपके मुख्य मंत्री हैं वो कॉंग्रिस के शाशन में सिक्षा मंत्री और स्वास्त मंत्री होते थे हेल्थ मिनिस्टर एंड एजूकेशन मिनिस्टर अगर वो चाहते आज से 20 साल पहले असाम के सारे सकूल शानदार होते थे अगर वो चाहते हैं उनकी नियत साफ होती तो आज असाम के हस्पिताल शांदार होते असाम के लोगों को इलाज कराने के लिए चंडीगड, बेंगलोर, पटना या दिली न जाना पड़ता अगर उनकी चाहा इच्छा होती है अब इदर आ गए हैं अब इतन से शुरू कर दिया काम ये बताओ सरकारी स्कूल असम में आठ हजार सरकारी स्कूल बंद कर दिये गए मेरे साथ आज सीट पे जहाज में एक बंदा बैठा था उसने कहा जी ये तो बहुत ही गलत हो रहा है हमारे असम में आप प्लीज बोल दे ना वहां जाके मैंने कहां मैं बोल दूँ अब बोलो क्या कहता जी आठ हजार सरकारी स्कूल बंद हो गए मैंने कहां क्यों हो गए कहता जी बच्चे नहीं है वहां सरकारी स्कूल में बच्चे नहीं हैं पढ़ने के लिए तो स्टाफ को क्यों तनखा दें सरकारी स्कूल बंद कर दे बिलकुल यही हालत दिल्ली के सरकारी स्कूलों की थी जब अरबन के जरीवल मुख्यमंत्री बने थे बिलकुल यही हालत पंजाब के सरकारी स्कूलों में थी दो साल पहले जब मैं मुख्यमंतरी बना था लेकिन हमने कहा स्कूल बंद करने की बजाए हम स्कूलों को ही इतना अच्छा कर दे कार्ण क्या है बंद करने का कार्ण क्या है बच्चे क्यों नहीं आ रहे माता पिता का पिरेंट्स का बिश्वाश उठ गया सरकारी स्कूल की पढ़ाई से कि चलो हम तो हम तो जैसे तैसे जी लेंगे हमारी तो कट गई कम से कम बच्चे को तो प्राइवेट में पढ़ा लें अच्छी सिक्षा दे लें सरकारी में सिक्षा नहीं प्राइवेट स्कूलों से निकाल के बच्चों को अब सरकारी स्कूलों में दाखिल करवा रहे हैं माता पिता के सरकारी स्कूल अच्छे हो गया तो भाई साब मुझे ये बताईए मैंने सुना है कि मुख्यमंत्री की पतनी के प्राइवेट स्कूल है बड़े प्राइवेट स्कूल है एरपोर्ट पे आड लगी हुई थी अब जिस देश का राजाब पारी उस देश की जनता भिखारी बहिए जब मुख्यमंत्री के अपने प्राइवेट स्कूल होंगे वो सरकारी स्कूलों को क्यों ठीक करेगा बहिए क्यों करेगा वो अगर मुख्यमंत्री की अपनी ट्रांस्पोर्ट होगी वो सरकारी बसों को क्यों चलने देगा बहिए अगर मुख्यमंत्री खुदी जमीन खरीदने और बेचने का काम करता है वो किसी का और का काम क्यों चलने देगा बहिए अगर मुख्यमंत्री का अपने टीवी चैनल है उस पे तो तारीफ ही होगी भाई साथ ये टीवी वाले में उनका तो नहीं है न उनका तो नहीं है कोई कैमरा है दिखा देना मुख्यमंत्री के अपने जैनल है जी भाई साथ तो कौन दिखाए कहां देखें कहां क्या करेंगे हम यह चल रहा है चाय बागान का एरिया है चाय बागान का एरिया है धाई सो रुपे दिखाड़ी है धाई सो रुपे दिखाड़ी है आमाधी पार्टी की आप जाडू का बटन दवाना साड़े चार सो दिखाड़ी करके दिखाएंगे आप मैं 500 नहीं कह रहा मैं 400 भी नहीं कह रहा जितनी मैं कर सकता हूं दो Deborahson परधानया है उन्होंगे कहाए वादा वही करा सकते हो मैं 500 भी कह सकता था मैं 400 भी कह सकता है लेकिन++-400 तो पक्का हो सकता है और ठ्सबसे बड़ी बात जो मांटी का पटता माटी पट्टा नहीं मिल रहा है बई माटी हमारी है पट्टा हमें मिलना चाहिए आदिवासियों के तीन ज़ है जल, जंगल, जमीन उनको वो तीन नहीं मिल रहे आपको माटी पट्टा नहीं मिल रहा आमामी पार्टी को आने दो माटी पटा आपका हाक है आप कनोन बनाए गा यह समझते क्यां देश को भैस अब देश को समझ क्या रखाए नोने कभी मर्जा चीडिये कभी जोंजा चीडिये ऐसे लोगों को बेड़ बकरियां समझ रखाए नोने कभी इदर, कभी उदर पहले सबसे पहले 2015 में सबसे बड़ा करप्शन का केस और सबसे बड़ा करप्ट बंदा डिकलेर किया था मिशा जी ने आपके मुख्य मंत्री है मंत्विस बाजी को आज वो सबसे अच्छा और सबसे धुला हुआ है बाशिंग मिशीन में आ गया न बीजेपी वाली बाशिंग मिशीन में आ गया हर भात पे जूट बोला जा रहा है हर बात जुमला है मैंने पार्लीमेंट में बोल दिया था मैंने का मोधी जी पंद्रा लाख की रकम लिखता हूँ तो कलम रुक जाती है पंद्रा लाख की कलम पंद्रा लाख की रकम लिखता हूँ तो कलम रुक जाती है काले धन के बारे में सोचता हूँ तो स्याही सूख जाती है पंद्रा लाख की रकम लिखता हूँ तो कलम रुक जाती है काले धन के बारे में सोचता हूँ तो स्याही सूख जाती है हर बात ही जुमला निकली अब तो ये भी शक है क्या चाय बनानी आती है मुझे लगता है चाय भी नहीं बनानी आती होगी शर्त लगा लो आप आप तो चाय वाले लोग हो आप तो चाय भी नहीं बनानी आती होगी जूट पे जूट जुमले पे जुमला केजरीवाल को अंदर कर दो आमानी पार्टी खतम हो जाएगी कौन सी मिट्टी की बात कर रहे हैं अर्विंद केजरीवाल एक व्यक्ति नहीं है अर्विंद केजरीवाल को तो गिर्फतार कर लोगे लेकिन उसकी सोच को कैसे गिर्फतार करोगे यह कितने अर्विंद बतके just यहाँ ढूंगे पकाए होंगे को किำना की उनके आका भेजते आ il深 जाके देखना गवगवन तमान ने क्या बोला था जो अब मैं उनको बताना चाहता हूँ कि ये बता देना अपने आखा को कि हम वो पत्ते नहीं हैं जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो अपनी उकात में रहें और इस बार आपके पास जो ऐस क्या है जब पोलिंग वाले दिन जाओगे एक मशीन पड़ी होगी पर्दे में और कोई नमबर देखना ही नहीं है पहले नमबर पर ही जाड़ू है पहले वाला बतन दबा देना अगर दूसरा तीसरा जा कोई और बतन दबा दिया करंट लग सकता है आपको तो पहला बतन दबा के अपनी जम्हेंबारी खतम हमारी जम्हेंबारी शुरू मशीन में भी पहले नमबर पर है और चांट जून को आना भी पहले नमबर पर ही है मनोजी यमारे मनोज बताएं मैंने कोई बात जुट बोली यह ही इतरह है नहीं बिलकुल नहीं सर आपने जो बोला है सर हम यहां पे हजारों की संक्या में हम लोग पहुचे हैं यहां पे और आपको इत्मिनान से कह सकते हैं क्या मुझे बताओ आप थाई सोग की साड़े चार सा होनी चाहिए आप इस समाज से हैं जाए चाहे बाएं समाज से धर धर सब नाइस अपना लुके अटा हुरोट को अंसर दे दी है सर लोगों ने साड़े चार सो रुपिया चाय बगान के और माठी पट्टा माठी पट्टा राई सबहे अटा हुरोट को अम अग माठी पट्टा लगे ने न लगे सरांसर मिलगे आपको सर तालिया इनके लिए तालिया इनके माता पिता बैठे हैं इनके घर वाले बैठे हैं पत्नी बैठे हैं ये परिवार है हम लोग आप जैसे लोग ही हैं हम बाकि इनका तुम अपने रिष्टदारी टिक्टे लेते हैं बस अपनी पार्टी में को चाचा दादा साला जीजा बेटा बतीजा सब इनके लेकिन हम लोग आप जैसे हैं मैं एक टीचर का बेटा हूं मेरे पिता जी मास्टर थे अभी है नहीं दुनिया में लेकिन आम घर से सकूल जाते थे दसमी तक सैकल पर तो वहां से आए अर्विंद केजरिवाल ने पार् यह सिर्फ आमाधी पार्टी कर सकती है आमाधी पार्टी आम लोगों को मौका देती है आम घरों के बेटे बेटियों को आपके बेटे बेटियों को भी मौका मिलना चाहिए तर दो साल में तरतालीस हजार सरकारी नौकरियां देके आपके सामने खड़ा हूं तरतालीस हजा 43,000 सरकारी नवक्रिय हैं पंजाब में बिजली फ्री है पंजाब में 90 परसेंट घरों को बिजली का बिल जीरो आता है पंजाब में आम आदमी क्लीनिक खुल गए इलाज पैरा सीटा मोल की गोली से हो चाहे 40 लाख किट है विए प्रेशन से हो बिल्कुल फ्री है जी दिल्ली में भी फ्री है ऐसे ही असाम में करेंगे असाम बालों का हक नहीं बनता क्यों इलाज सिर्म नेताओं का फ्री होना चाहिए यह बिजली सिर्म नेताओं को फ्री होने चाहिए आपका हक नहीं बनता आप आप लोग क्या टेक्स नहीं देते हैं टेक्स देते हैं आप तो टेक एक नंबर पर हमारा निशान है आपने दूसरा तीसरा चौथा नंबर देखना नहीं है जाड़ू है शफाई करता है मुझे पत्रकारों ने पूछा कि आपने पंजाब और दिल्ली में मोदी जी की आंदी को कैसे रोक लिया मैंने का क्या मतलब कहते जी मोदी जी की आंदी को कैसे रोका मैंने का सिंपल है कोई रॉकट सेंस नहीं है कैसे रोका मैंने का बीजे पी का चनाव चिन क्या है बोले जी कमल का फूल मैंने का हमारा चनाव चिन क्या है कहते जाडू मैंने का कमल कहां उखता है कहते जी कीचड में मैंने का जाडू क्या करता है कहते कीचड की सफ वाही करते पंजाब और दिली में जाड़ों गए अब फूकमल का फूल उगए नहीं उगए नहीं उगए नहीं तो आए यह अभी अपको लॉलीबॉप देंगे जैसे अभी लॉलीबॉप दे दिया एक तो कि सौर पिया सिलेंडर सस्ता आप लोग खुश हो गए लेकिन ये तो सोचो हजार पिया मेंगा किसी ने किया था हजार मेंगा करके सौ सस्ता खुश हो ये तो वो बात हो गई किसी घर में शादी थी अच्छा परिवार था लड़की लाजली थी कि बहुत अच्छी शादी करेंगे उसके लिए सामान क्यार किया बड़े बड़े सोफे बड़े बड़े टीवी बड़े गैने चांदी सोने के गेवर सब बनवा लिया कल बरात आनी थी आज शाम को डाक हुआ आए ट्रक लेकर लरकी के पूरे परवार को एक कम्रे में बंद कर दिया अँड़ोचना यह देखना क्याते हैं आपको कम्रे में बंद दिया तो सारा समान सेर्फे टी-वी सब ट्रक में लंड़े चलने से पहले डाकों के सरदार ने कहा लड़की का परवार किस कम्रे में बंद है कि इस कम्रे में खोलो अंदर जाके बोले किस लड़के की शादी है एक लड़की विचारी उठी जी मेरी शादी डाकु ने अपने हाथ जेम में डाले सौर पैया उसको शगन दे दिया बिटा तेरी जिन्दगी बहुत अंदरुस्त रहे खोशहाल रहे तुझी ये बुड़ सोहागन होवे बहुत बहुत मुबारक बिटा ये कहके वो चले गए अपना ट्राक लेके अगले दिन पुलिस आई बाई साव लाड़की के परवार का पुलिस के पास F.I.R. लिखवाने को त्यार नी हो रहा था कहते जी जो मर्जी है लूट के जो मर्जी लेगे लेकिन बंदे बड़े अच्छे थे सौर पिया शगन दे गए बैसे ये आपके साथ करता है मोधी देखो पांच साल आपको लूटता है और सौर पिया सिलेंडर सथा कर देता है हम कहते हैं ये बंदा बड़ा अच्छी जो मर्ची है जी सौर पिया सिलेंडर ए इन लॉली पॉप में मताना इन चुमलों में मताना क्योंके हकूमत वो करते हैं जिनका दिलों पर राज होता है यूँ कहने को तो मुर्गे के सर पे भी मूटाता है जी मनो ज अब मैं आपको बोलना चाहता हूं सर जैसे औरुनोदो यास्वनी बोलके एक स्कीम हमारी सरकार यहां चलाती है जहां महिलाओं को साड़े बारसो रुप्या महिना दिया जाता है अगर आप हमारी यहां जितनी महिलाओं हैं उनको पूछेंगे कि आपको औरुनोदो यास्व कर दिया अभी उनलोग ने काम किया सर जीसे अपने जुमला भुला है उनलोग लिया जुमला सुरू किया سर फॉर्म लेले के घर घर जाके महिलाओं को अभी नया फॉर्म दे कि दानी चलमें आपको चुमक्ट सय कुप्ला थो मुझे बड़ी अच्छी बाच चल रही है हमारे लग डहाएं मुझे में भाशन नहीं दे रहा हूー हम बात चीद कर आपको भी अच्छा लग लगरा होगा तो जो छे यह जन दों लो जो बहुत सालों से जन जाती करन की मांग कर रही है हर बार बादा भी कर लिया जाता है वो क्यों नहीं हो पारा क्या कारण क्या है राइस आमार मांसावे अमां खुदी से जह सोटा जनोगुस्ती आमें जनोजाती करण बिसारी सिलो होलेने राइस जनोजाती करण होलेने? ड़र बोसोर नह ले खारने नह ले राइस अमांग मांसावे अमांग उत्तोर बिसारी से तो हम करेंगे हम करें, हम कर दें, यह करना चाहिए, जो जिसको हक है, वो उसका हक, उसको मिलना चाहिए, यह देश बासी हैं, यह टेक्स देते हैं, यह देश किसी, यह देश किसी के बाप की जगीर नहीं है, यह देश 140 क्रोड लोगों का है, भगवान सार, जिन्दापर, और हमारे, इंडि इंडिया गठवंदन के ये अमीदवार हैं मुझे पता चला कोई और भी कह रहा है कि हम इंडिया गठवंदन में हम हैं बाकी सभी पार्टियां हैं लेकिन इंडिया गठवंदन की तरफ से ये हमारे अमीदवार हैं किसी और की बातों में मताना हाँ इस जाडू से इस जाडू से पहले हम दुकान या मकान साफ करते थे अब आने वाले दिनों में इस जाडू से अर्विन केजरिवाल की गवाई में पूरा हिंदुस्तान साफ किया जाएगा आप मुझे यह बता दीजिए कि हमारा बटन कौन से नंबर पर है कितना एक नंबर पर और चार जून को जब जलता आएगा तो आना कौन से नंबर पर है एक नंबर पर ठीक है न तो जाडू का बटन इभी हम में एक नंबर पर है जाएए अराम से बटन दबा के आजाएए आपकी जम्मेबारी खतम हमारी जम्मेदारी शुरू हम काम करेंगे हम हस्पताल बनाएंगे हम सकूलों को शांदार करेंगे आप पंजाब दिल्ली से पूछ लेना किसी से दोस्त मित्र होंगे कोई रिष्टेदारी होगी आप पंजाब और दिल्ली में पूछ लेना अगर पंजाब और दिल्ली के काम अच्छे लगे तो बोट दे देना अग बार बोट दे देते हम क्या करें कहां जाएं यही बस अमीर और अमीर हो रहा है गरीब और गरीब हो रहा है यह तो चलेगा निन्या जदा देर यह देश आम लोगों का है लोग तंतर में लोग बड़े होते हैं लोग जब चाहें आदमी अर्ष पर और लोग जब चाहें आदमी फर्ष पर यह लोग निकाल लेते हैं इतनी कहना चाहूंगा कि अक्सर लोगों को कहते सुना है जिन्दा रहे तो फिर मिलेंगे अक्सर लोगों को कहते सुना है जिन्दा रहे तो फिर मिलेंगे लेकिन इस पंजाबी दिल ने कहा है मिलते रहे तो जिन्दा रहेंगे भगवन मान सार दोनों हाथ उपर उठा के इनकलाब जिन्दाबाद के नारे शहीदों के दोनों हाथ उपर उठा के इनकलाब दिखो भई सब BGP वहले भी आए हुए हैं उन्होंने ये भी पूछना है नारे कितनी जोर से लग रहे थे अब क्या जबाब दोगे भाई सब कम से कम आसमान तक तो फैले न तो फिर उनको ये कहना पड़े कि सर नारों के बारे में आप क्या सौनते हो पूछते हो टीवी पर आपने भेखी लिया होगा फिर ये सब टीवी पर चल रहा है सिर्फ हैमद बिस्वा के चैनल की बेनाबास बाकी साथ पर चल रहा है दोनों हाथ उपर उठाके इनकलाबाद भारत मता की जाई जाई योखम बुले सोने हाल सलस्रिया काल जिंदगी पर ये प्यार नहीं भुलूँगा भाई साब ऐसान मांद रहूँगा और वस फिर मैं बेंती करता हूँ मनोज भाई हमारे आपके बंदे हैं आपके बीच में लडने वाले आपके बीच में खड़ने वाले बंदे हैं जिताये और ऐसे लोग जाएंगे पार्लिमेंट में तो कनून अच्छे बनेंगे तो कनून अच्छे बनेंगे तो हम सब को फैदा होगा बहुत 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 ज़्यादा धन्यवर